नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दर्पण और आप देख रहे हैं IBN24 news. दोस्तों, Karnal शहर में लगातार जो है लोगों को कोई ना कोई परेशानी तो आती रहती है, लेकिन एक परेशानी लगातार पिछले कई साल से बनी हुई है और वो परेशानी है NDRI road जो है वो जाती है गीता द्वार की तरफ और उस रोड को लगातार जो है वो बंद किया जाता है, जिसके बाद जो है लगातार सड़क हादसे बढ़ रहे हैं और ऐसे में लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। इस मुद्दे को काफ़ी ज़्यादा बार बार उठाया भी गया है, लेकिन अभी तक उस पर कोई संज्ञान जो है वो नहीं लिया गया है। आज आप देख सकते हैं जयपाल मान जी जो है काफ़ी सारे लोगों के साथ पहुंचे हुए हैं और फिलहाल इसी मुद्दे को लेकर जो है बातचीत करना चाहते हैं, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए। सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे इस मुद्दे से? कहीं ना कहीं जनता काफ़ी परेशान है क्योंकि लगातार वहाँ सड़क हादसे भी बढ़ रहे हैं, तो इसको लेकर क्या कुछ जो है फिलहाल आज आप कहना चाहते हैं?
100 साल से भी ज़्यादा डेयरी फार्म में लोग सैर करते हैं और ये हमारी जो जीवन रेखा है शहर के लोगों की, यहाँ जो बच्चे हैं, महिलाएं हैं, जो यहाँ पढ़ के गई वो यहाँ इसमें खेल रहे हैं, फिरे हैं, घूमे हैं, सैर करे हैं। यहाँ का जो डायरेक्टर है उसने अपनी ईगो बना ली। ये अपना जब ये कोरोना काल था बंद कर दिया, उसके बाद में वो आज तक या तो डीसी नहीं कहता या वो चीफ मिनिस्टर से ऊपर है, बड़ा है। Karnal के लोग ऐसा नहीं चीफ मिनिस्टर जी से मिल लिए, डी साहब से मिल लिए, वो किसी की बात को नहीं मानता। और ये चीफ मिनिस्टर क्या देता है तो केंद्र का मामला है। अगर ये मामला केंद्र का है तो हम हरियाणा के लोग हैं, तो केंद्र का आदमी Karnal की सड़क से होते हुए डेयरी फार्म में कैसे जाएगा? हम उसका विरोध करेंगे। अगर डायरेक्टर साहब अपनी गाड़ी लेके बाजार में आएगा, हम बाजार के लोगों से कहेंगे उसका भी बहिष्कार करें, उसको अपनी सामान दुकान से सामान भी मत दें, क्योंकि वो अपनी ज़मीन जायदाद पर हमें नहीं जाने देता। गाजा पट्टी में क्या हो रहा है मास में, यही बात है ना।
जी जी
वो क्यों करना चाहता है इसको गाजा पट्टी और इजराइल? यहाँ के जो लोग हैं, अगर वो हमारे घर से गुजरती है गाड़ी, मान के चलो मेरी कोठी के आगे से डायरेक्टर साहब जाता है, अगर मुझे पता लगेगा डायरेक्टर साहब की गाड़ी है, मैं नहीं जाने दूंगा। क्यों नहीं जाने दूंगा? वो मेरी मकान खरीदा हुआ है, उसका मैंने टैक्स दिया है, मैं क्यों जाने दूँ? जब वो हमें नहीं जाने देता तो मेरी अपील रहेगी डायरेक्टर साहब से भी वो सोचें कि आपके Karnal के लोग आपका भी विरोध करेंगे, आपके आदमियों का विरोध करेंगे। और अब 2 तारीख को अमित शाह जी आ रहे हैं।
जी।
अमित शाह जी से मिलने का मतलब आप सीधा ये समझते हैं कि इन्हें कह दिया केंद्र की बात है, केंद्र में डाल दी। हम केंद्र दिल्ली क्यों जाएं, हमारे तो Karnal में अमित शाह जी आ रहे हैं। हम चाहेंगे Karnal के पूरे लोग, जो लोग सैर करते हैं, जो महिलाएं हैं, सब जाएं उधर, सैर वहीं करें, रैली में वहीं कुर्सियों में बैठें, अपनी बात को रखें। और जो हम लिख के देंगे 10 आदमी 15 आदमी, अगर वो हमारे को टाइम देते हैं अपनी बात रखने का, तो हम बिल्कुल शांति से अपनी बात को रखेंगे उनके सामने। अगर वो हमें कोई दिक्कत दंगा मस्ती करेंगे और करेंगे, अकेला जयपाल मान तो इसमें है नहीं,
सर, क्या ये भी आप बात ज़रूर रखेंगे आगे, क्योंकि ये कोरोना के समय के अंदर जो है ये लोगों को साइकिलिंग करने के लिए इस रोड को इस्तेमाल किया जाता था, उसके बाद कोरोना का समय जा चुका है, आज किसी के भी चेहरे पर मास्क नहीं है, तो ऐसे में उसे बंद करने का अभी तक लगातार क्या कुछ कारण है? क्योंकि लगातार जो है मतलब 3 साल से ज़्यादा हो चुके हैं और 3 साल एक लंबा दायरा है जहाँ पर बड़े बड़े हादसे हो चुके हैं, गाड़ियाँ लोगों की टूट चुकी हैं, डबल रोड को सिंगल रोड बना के रखा हुआ है, तो 2-3 घंटा का जो दौरान रात को काफ़ी ट्रैफिक होता है, लोगों को घर वापस जाना है, नेशनल हाईवे 44 से जुड़ती है वो सड़क, तो क्या इस मुद्दे को लेकर?
ये जो हिटलर है डायरेक्टर, ये ना तो बेचारा चीफ मिनिस्टर की मानता ना डीसी की मानता। ये मुद्दा डीसी का है। डीसी चाहे 5 मिनट को गेट खोल दे, डीसी अगर चाहे। ये किसका आदमी है? अगर ये सेंटर का है तो हमें लगा तो अमित शाह का आदमी है। ये तो अमित शाह का आदमी हो सकता है ना, मोटा साहब इतना तकड़ा होम मिनिस्टर है, तो हम क्यों ना सीधे होम मिनिस्टर से टकराएं भाई, उससे बात करें भाई आप हमारी जान छुटाओ इस आदमी से, अगर ये नहीं मानता इसका तबादला करो।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमें तो शांति दे, हमारे तो लोगों का फायदा हो, हम तो शहर करें, कोई हम कोई नौकरी नहीं मांगते ना। ये कांग्रेस का मुद्दा है, ये तो बीजेपी का हो, लोक दल का हो, जेजेपी का हो, बहुजन समाज पार्टी का हो, इसमें सभी लोगों का है। अगर हमें रोकने की कोशिश करेंगे, जाने की कोशिश करेंगे, हम अमित शाह के नज़दीक जाने की पूरा प्रयत्न करेंगे। अपना प्लान हमारा तैयार है, हम पुलिस को पता भी नहीं लगने देंगे कि कदमन हम होम मिनिस्टर से मिल लिए। अगर हम बाहर रहे तो पता भी लगेगा हमारे आदमी कब मिले, कब अपना काम करके निकल गए। हमें भी इजरायली समझें।
तो यहाँ पर बात करते हैं सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे? मुद्दा जो है वो कहीं ना कहीं ज़रूरी है, लोग जो हैं Karnal से बाहर के उन्हें शायद पता नहीं होगा, लेकिन लोगों को काफ़ी परेशानी आ रही है Karnal शहर के वास्ते।
देखिए, एक जनहित का मुद्दा है, किसी पार्टी का मुद्दा नहीं है। इसमें बीजेपी, इनेलो, सभी पार्टी हैं, सभी पार्टियों के लिए एक समाज की बात है।
पार्टी के लोग भी गुजरते हैं, वो उनके भी हादसे होने का डर है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, इसमें पत्रकार भी वहाँ पे सैर करते हैं। तो ये मतलब एक हिटलर शाही वाली बात है। मान साहब ने जैसे बताया कि मतलब धक्के की बिना मतलब की लड़ाई लड़वाने वाला काम कर रहे हैं, तो इतना बड़ा मुद्दा नहीं है। डीसी लेवल का काम है कि डीसी साहब बोले डायरेक्टर को तो डायरेक्टर की क्या मजाल है। हम वहाँ से कोई चीज़ चोरी करके तो लेके नहीं जा रहे। एक स्वास्थ्य के लिए अपने NDRI के बाहर जो उन्होंने गेट खोला है गीता द्वार का, तो गीता द्वार पॉल्यूशन वहाँ से लेके जा रहे हैं। बल्कि तो NDRI में जाते तो एक स्वस्थ जीवन हम जी रहे थे। आज से नहीं, लोग 25 साल से, मैं 25 साल से मेरे को हो गया सैर करते हुए।
क्या NDRI में बाहर के लोग जा सकते हैं सैर करने के लिए?
बिल्कुल बिल्कुल जा सकते हैं।
तो क्या आपको लगता है कि वहाँ पर फ़िलहाल लोगों को जो है एंट्रीज वगैरह मिलती हैं वहाँ पे सैर के लिए?
देखिए, खुला हुआ था NDRI, ये तो अभी अभी हुआ है ना ऐसा। चलो बीच में कोरोना 100 साल से पहले की बात है, मेरे जीवन से पहले की बात है, मेरे फादर साहब के टाइम की बात है। तो ये लोग मतलब अब बनाया कि उन्होंने कोरोना टाइम, कोरोना तो चला गया। अब कोरोना के, अब मान लो अगर ये state versus centre versus state की लड़ाई बना रहे हैं इस बात को, तो हम भी चाहेंगे कि सेंटर का आदमी तो हमारी स्टेट पे क्यों हाथ रखे, क्यों हमारे स्टेट पे पैर रखे। अगर ये नहीं हमें रखने दे रहे पैर तो हम क्यों रखने देंगे।
जी जी।
तो बात इसको ना इस मुद्दे को बढ़ाकर एक समाज के हित की बात को लेकर
क्या कभी डीसी साहब से इस मुद्दे पर बात की गई है आपकी ओर से फिलहाल?
देखिए मिले हैं, काफ़ी लोग मिले, ज़रूरी नहीं कि पराग गाबा ही मिला हो, काफ़ी लोग मिले हैं। इससे पहले मैडम गुरविंदर कौर जी ने और काफ़ी लोगों ने मुद्दा उठाया। बीजेपी के लोग भी खुश हैं कि हाँ खुलना चाहिए, और इससे बड़ी बात क्या है। तो ये कोई पार्टीबाजी वाली बात तो है नहीं कि इसमें सभी लोग, जब हम इसको अपना प्रोटेस्ट करेंगे तो इसमें बीजेपी के लोग, इनेलो के लोग, जेजेपी के लोग और आम आदमी पार्टी के लोग वो भी प्रोटेस्ट करेंगे हमारे साथ।
जी जी जी।
बिल्कुल।
तो दोस्तों जो मुद्दा है वो सभी जानते हैं, हालांकि जो है 3 साल से ऊपर हो चुके हैं कोरोना के समय को, और ऐसे में उसे बंद जो है इसीलिए किया गया था ताकि लोग जो है, क्योंकि साइकिलिंग जो है उस समय में अपने स्वास्थ्य को ठीक करने के लिए जो है वो अंदर के बजाय बाहर जो है उसे उसकी तैयारी रखी गई थी। लेकिन उसके बाद जो बैरियर्स थे वो लगातार 3 साल से ऐसे ही शाम के समय लगभग 2 से 3 घंटे तक उस रास्ते को बंद कर दिया जाता है, जिसके बाद लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ती है। और इस मुद्दे को कई बार लगातार उठाया भी जा चुका है, लेकिन अभी तक उस पर कोई संज्ञान जो है वो फिलहाल नहीं लिया जा सका है। इसलिए आप सभी से निवेदन करना चाहेंगे वीडियो को शेयर करें और सभी जो फिलहाल कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता व अन्य लोग भी, इनका यही कहना है कि ये मुद्दा सिर्फ जो है किसी पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं है, ये मुद्दा आमजन से जुड़ा हुआ है। और ऐसे में कोई भी व्यक्ति चाहे वो किसी भी पार्टी का हो वहाँ से गुजरता है तो ये उसकी भी जान के लिए सबसे बड़े खतरे की बात होती है, क्योंकि सिंगल रोड पर काफ़ी बड़े बड़े वाहन जो है तेज़ रफ्तार के अंदर आते हैं और ऐसे में लोगों की जो जान है वो पहले भी कई बार जो है वहाँ पर लोगों ने काफ़ी घायल जो है वो लोग हो चुके हैं। आप सभी से अपील है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और फिर से जुड़ेंगे IBN24 के ऊपर। तब तक के लिए जय हिंद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।